नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको linear transformation की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे कि if T is an isomorphism then image of any L I subset is L I. यानी कि अगर टी हमारा isomorphism दे रखा है और यहाँ पे डोमेन में अगर हम कोई एल आई सबसेट लें तो उस एल आई सेट पे जो हम इमेजेस निकालेंगे उन सबका कलेक्शन भी क्या आएगा, एल आई ही आएगा। एल आई मतलब linearly independent, ठीक है। तो इसी चीज़ को आज हम प्रूव करेंगे। तो हमने मान लिया कि टी जो है वो हमारा एक isomorphism है वी से यू पे, और हमने एक सेट लिया एस वन। एस वन किस तरह से लिया, X one X two X N, जो कि हमारा सबसेट है वी का, डोमेन का, इज एल आई। इसको हमने एल आई मान लिया। अब हमें क्या शो करना है, S two is equals to T one T X one T X two T X N is also L I. तो इसको हमें एल आई शो करना है। और एल आई शो करने के लिए कोई भी अगर, अ, linearly independent या linearly dependent शो करने के लिए हम क्या करते हैं, हमने सीखा था कि हमने जो है स्केलर्स लेना है और उसके लीनियर कॉम्बिनेशन को ज़ीरो के इक्वल पुट कर देना है। फिर हमें चेक करना है कि उसके स्केलर्स जो है वो किस तरह के, किस तरह से बिहेव करते हैं। यानी अगर सारे ज़ीरो आ गए तो एल आई है, और अगर एक भी नॉन ज़ीरो मिल गया तो वो एल डी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने A one T one T X one A two T X two A N T X N इस तरह से लिख लिया ज़ीरो के इक्वल। और ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, चूँकि यहाँ पे टी हमारा क्या है, isomorphism है, linear transformation भी होगा, तो इसको हम लिख सकते हैं स्केलर जिस तरह से हमारा डिफाइन होता है T A one X one, इसको लिख सकते हैं T A two X two, इसको लिख सकते हैं T A N X N. अब यहाँ पे हम चूँकि इसका इस्तेमाल भी करेंगे, x plus y is equals to T X plus T Y, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, टी, यहाँ पे इसको हम क्या लिख सकते हैं, T A one X one plus A two X two plus A N X N, उसको हमने समेशन फॉर्म में लिख लिया, T summation I is equals to one to N A I X I is equals to zero. अब यहाँ पे देखो टी हमारा क्या दे रखा है, isomorphism दे रखा है। isomorphism देने का मतलब ये होता है कि ये वन वन भी होगा और ऑन टू भी होगा। तो अब यहाँ पे देखो चूंकि T zero is equals to zero, ये हमारी linear transformation की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो टी अगर हमारा टी जो है ज़ीरो की इमेज क्या आएगी, ज़ीरो। इसका मतलब ये हुआ कि T summation A I X I is equals to T zero, और अगर टी वन वन है तो इनको क्या होना पड़ेगा, इक्वल होना पड़ेगा। तो summation A I X I is equals to zero, ठीक है। यहाँ पे अगर किसी को नहीं समझ में आया तो हम एक चीज़ बता देते हैं कि वन वन की डेफिनेशन क्या होती है, T X is equals to T Y, ये इम्प्लाई करता है X is equals to Y. तो यहाँ पे हमने देखा कि ये भी ज़ीरो है और टी ज़ीरो भी ज़ीरो है, तो इसको हमने जब इक्वल पुट किया तो यहाँ पे हम, हमें जो है, जैसे यहाँ पे T X is equals to T Y था, तो इसके ये जो डोमेन के एलिमेंट थे ये क्या आ गए, इक्वल आ गए, तो यहाँ पे ये भी इक्वल आएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे एक्स आई तो हमने एल I दे रखा है, जो एस वन है ना वही एक्स आईज का कलेक्शन है, और वो हमारा क्या है एल I है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए आई जो है वो ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा since S I is S one is L I. तो ये इम्प्लाई करेगा S two is L I, क्योंकि सारे हमें स्केलर्स क्या मिल गए, ज़ीरो के इक्वल मिल गए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।